नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर अनीस राज आप लोग को हमारे YouTube channel civil Anish Raj में दोस्तों दिल से स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड। दोस्तों आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि 10 फुट बाय 12 फुट के रूम को छत ढलवाने के लिए कितना खर्चा लगेगा एक रूम को, ठीक है। तो मटेरियल के साथ साथ लेबर सेटरिंग सबका कॉस्ट हम बताएं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर दीजिए। चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। 10 बाय 12 फुट रूम को छत ढलवाने में कितना खर्चा लगेगा Slab Casting में? तो दोस्तों रूम का जो साइज है और एरिया है हमने 10 फुट बाय 12 फुट रखा है, यानी कि 10 फुट इसका चौड़ाई हो गया और 12 फुट लंबाई हो गया, ठीक है। आपका लंबाई चौड़ाई 10 फुट 12 फुट का है एक रूम का साइज। और एरिया बराबर अगर बात कर लेंगे दोस्तों तो ये 120 स्क्वायर फुट हो जाएगा। दोस्तों स्लैब का जो थिकनेस है, मोटाई हमने रखा है 6 इंची, आप 4 इंची भी रख सकते हैं, लेकिन हम 6 इंची के अनुसार कैलकुलेशन कर रहे हैं मोटाई। और दोस्तों कंक्रीट का जो वॉल्यूम है, गीला कंक्रीट का वॉल्यूम, ठीक है, जिसमें पानी मिला रहता है मटेरियल में, तो 1.7 मीटर क्यूब है। लेकिन सूखा कंक्रीट वॉल्यूम का अगर बात कर लेंगे तो 2.68 मीटर क्यूब हो जाएगा। और सूखा से ही बिल्डिंग मटेरियल का हमेशा एस्टिमेट निकलता है, मटेरियल सूखा में कन्वर्ट करता है, तो सूखा में कन्वर्ट करने के लिए 1.54 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। तो ये सूखा में आपका बदल जाएगा। तो अब हम बात कर ले स्टील जो यूज हो गया है स्लैब में 10 एम एम का कम से कम स्टील यूज करना, इससे कम नहीं। तो मेन बार और डिस्ट्रीब्यूशन बार, मेन बार आपका नीचे डलाता है और डिस्ट्रीब्यूशन बार हमेशा इसके ऊपर डलाता है, ठीक है, मेन बार के ऊपर। तो मेन बार हमेशा 10 एम एम का रखना है आपको स्लैब के लिए, छोटा स्लैब है तब। और डिस्ट्रीब्यूशन जो बार है वो आपका कम से कम 8 एम एम का रखना है, इससे कम नहीं। और बहुत आदमी 10 बाय 10 का भी रख लेते हैं, मेन बार 10 एम एम का और डिस्ट्रीब्यूशन बार 10 एम एम का रख लेते हैं। तो बड़ा स्लैब रहता है वहाँ पे 10 एम एम का, और छोटा स्लैब है तो 10 एम एम मेन बार और 8 एम एम डिस्ट्रीब्यूशन बार। और दो बार के जो बीच का दूरी है, मान लीजिए ये बार है और ये बार, बार के बीच की जो दूरी है वो 6 इंची रखा गया है, मतलब कि एक सौ बावन एम एम के आसपास पड़ेगा ये, ठीक है। तो अब हम बात इसमें आपका दोस्तों, इसमें अपना हिडन बीम, ठीक है, नहीं डाला गया, नॉट इंक्लूड। और कंक्रीट का जो रेशियो है दोस्तों एम ट्वेंटी ग्रेड का है, ग्रेड यानी कि ये एक डेढ़ तीन का है, मतलब एक बैग आप सीमेंट लेंगे सी फोर सीमेंट, तो डेढ़ बैग आपका बालू लेना पड़ेगा, बालू को सैंड बोलते हैं, और तीन बैग आपका एग्रीगेट लेना पड़ेगा जिसको हम गिट्टी मेटल ब्लास्ट बोलते हैं, ग्रेवल बोलते हैं, ठीक है। तो यही रेशियो से छत को ढलवाना है जो कि बेस्ट होता है और सेफ होता है इंजीनियरिंग के अकॉर्डिंग, ठीक है। बाकी आपका कॉन्ट्रैक्टर जो बोले तो देख लीजिएगा, लेकिन इंजीनियर के अनुसार ये बेस्ट होता है। इस रेशियो से अगर बनवाइएगा तो मजबूत छत बनेगा और सेफ रहेगा। अब बात कर ले मटेरियल में, तो पहला नंबर में सीमेंट बैग हो गया, तो इसमें आपका 11 बैग सीमेंट लग जाएगा, ठीक है। तो हमको मार्केट में जो रेट चल रहा है सीमेंट बैग का साढ़े तीन सौ से लेके चार सौ के बीच में पड़ रहा है, पर बैग पड़ रहा है ये रेट, ठीक है। तो हम कम से कम लेके चल रहे हैं तीन सौ अस्सी रुपया एक बैग का, तो उसके अनुसार आपका पड़ने वाला है खर्चा चार हज़ार एक सौ अस्सी रुपया पड़ जाएगा सीमेंट के ऊपर खर्चा। अब बात कर ले बालू का, जिसको हम रेत बोलते हैं, कच्छ बोलते हैं, रिवर सैंड बोलते हैं और एमक्रस सैंड बोलते हैं। तो ये आपको अगर एक डेढ़ तीन के रेशियो से अगर छत बनवाएंगे मटेरियल, तो उसके अनुसार बालू आपका बीस सी एफ टी लग जाएगा। सी एफ टी का मतलब क्यूबिक फुट। और रेट का बात कर ले तो दोस्तों इसका रेट हमेशा पचपन से लेके पचहत्तर रुपया के बीच में कम से कम लेके चल रहे हैं पर सी एफ टी। ऐसे तो बिहार में ज़्यादा ही पड़ता है इसका रेट, बालू का रेट। जहाँ पे नदी है तो वहाँ पे आसानी से मिल जाता, तो वहाँ पे आपका रेट क्या होता है, सस्ता रहता है। लेकिन बहुत दूर है, वहाँ से मंगवाना है तो ज़्यादा बढ़ जाता है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट के, के कारण। तो हम पचहत्तर रुपया लेके चल रहे हैं एक सी एफ टी का, तो उसके अनु-, अनुसार बीस सी एफ टी का बालू का रेट पंद्रह सौ रुपया पड़ने वाला है। ये आपके एरिया के अकॉर्डिंग ये रेट थोड़ा बहुत कम बेसी होगा, तो उसके अनुसार ये रेट भी कम बेसी हो सकता है, ठीक है। कहीं कहीं बिहार में तो पचासी रुपये भी, अस्सी रुपये सी एफ टी मिल जाता है बालू किसी किसी ज़िला में। तो एग्रीगेट का अगर बात कर ले, गिट्टी का अगर बात कर ले, जिसको हम ग्रेवल और बोलते हैं, ठीक है, तो ये कम से कम आपका चालीस सी एफ टी लेना पड़ेगा, क्यूबिक फुट लेना पड़ेगा। और अगर इसका भी रेट का बात कर ले तो वहीं पचास से लेके आसपास कम से कम पचासी रुपया, अस्सी पचासी रुपया पर सी एफ टी पड़ रहा है। अभी का जो रेट चल रहा है हम लोग एरिया में उसके अकॉर्डिंग बता रहे हैं, या आपके एरिया में थोड़ा बहुत कम बेसी भी होते रहता है। तो हम इसका भी पचहत्तर रुपया पकड़ ले एक सी एफ टी का, तो चालीस सी एफ टी का ये तीन सौ, तीन हज़ार रुपया गिट्टी के ऊपर खर्चा हो जाएगा। अब हम बात कर ले कि आप बोलेंगे ये ज़्यादा लेके चल रहे हैं रेट, तो दोस्तों आपके एरिया में साठ, पैंसठ, सत्तर भी हो सकता है, पचपन भी हो सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप मल्टीप्लाई कर लेंगे तो सीधा आपका रेट पता चल जाएगा। आप स्टील का बात कर ले कि टी एम टी बार है कितना लगने वाला है, केजी कुंटल कितना लगने वाला है, तो ये आपका छियानवे केजी लगेगा, ठीक है, यानी कि आपका zero point nine six quintal लगेगा, ठीक है, कुंटल छियानवे के जी और इसको कुंटल में कन्वर्ट कर दिए तो जीरो पॉइंट नाइन सिक्स। अगर हम बात कर ले रेट का, तो रेट आपका जो सरिया है दोस्तों, सरिया का रेट अभी पचहत्तर से लेके अठहत्तर रुपया के बीच में एक अच्छा, मतलब कि अच्छा नहीं बोल सकते कि मीडियम रेंज का मिल जाता है स्टील। अच्छा लीजिएगा तो अस्सी बिरासी रुपया पड़ जाएगा। तो हम आ, कम से कम अठहत्तर रुपया लेके चले तो छियानवे के जी गुने अठहत्तर रुपया, जब इसको गुना कर देंगे तो दोस्तों गुना करने के बाद ये सात हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपया हो जाएगा। अगर अठहत्तर रुपया एक के जी का है तो छियानवे के जी का हो जाएगा अठहत्तर रुपया के अकॉर्डिंग। और स्टील का रेट ऑनलाइन कैसे चेक करें किसी भी लोकेशन पे इंडिया के अंदर में, मैंने चार पांच वीडियो बना चुके हैं जो सारे वीडियो वायरल है, आप लोग बहुत प्यार किए, इसके लिए दिल से धन्यवाद। तो जाके देख सकते हैं, किसी भी लोकेशन से चेक कर सकते हैं इंडिया के अंदर में। आप बात कर ले पांचवें पॉइंट में सेटरिंग और लेबर का कॉस्ट, जो कि हर एक स्टेट में यह वैरी कर जाता है। तो हम सबसे पहले आपको हम बता दें कि ये जो सेटरिंग और लेबर का कॉस्ट है ये कम से कम चालीस से लेके डेढ़ सौ रुपया पर स्क्वायर फुट हर एक स्टेट में चेंज होता है और पड़ता है। महाराष्ट्र और साउथ इंडिया का अगर बात कर ले तो अस्सी रुपया से लेके डेढ़ सौ रुपया पर स्क्वायर फुट स्लैब का सेटरिंग का और लेबर का खर्चा पड़ता है। लेकिन बिहार, यूपी और के एरिया में अगर बात कर ले तो कहीं पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन ऐसे चलता है। तो उसके अकॉर्डिंग हम लेके चले तो हमारा टोटल एरिया था 120 स्क्वायर फुट था छत ढलवाना एक रूम का, तो हम 45 रुपीज़ लेके चल रहे हैं कम से कम, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार चार सौ रुपया आपका पड़ जाएगा। ये रेट आपके एरिया के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत ज़्यादा और कम हो सकता है, तो आपके एरिया में जो भी रहे तो 120 स्क्वायर फुट में आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा। आप सारे को अगर दोस्तों जोड़ दिया जाए मटेरियल का रेट, तो जोड़ने के बाद मटेरियल के साथ में एक रूम का Slab Casting कराने के लिए दस बाय बारह रूम का, तो ये कितना पड़ने वाला है, ये इक्कीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ रुपया पड़ेगा, ठीक है, जो कि इसको अप्रॉक्स बाईस हज़ार रुपया मान के चलिए लगने वाला है।
दोस्तों यह वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए, मोटिवेट कीजिए। दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।